हालदवानी हिंसा से जुड़ी वी जो मिल रही है बो आपको बता देते हैं हिंसा को लेकर मौलाना तौकीर रजा ने भड़काओ बयान दिया है इतियादे मिलत काउंसल यानि कि आइमसी के प्रमुखे मौलाना तौकीर रजा काए उन्होंने कि हम किसी बुल्डोजर को बर्दाश से नहीं करेंगे मौलाना ने काए कि अगर अबर हमला हुआ तो हम जान लेने से भी नहीं चुकेंगे ये बहुत बड़ी खबर आपको बता रहें तौकीर रजा का विबादिक बयान हमला अगर हुआ तो जान ले लेंगे जान लेने से भी नहीं चुकेंगे हालदवानी इंसा और उसके बाद मौलाना तौकीर रजा का ये भड़काने वाला बयान अब सामने आया है बुल्डोजर तुम हमारे घर पे चला दोगे तो हम उसको जान से बार दे ये हमें खानून या धिकार है और वहीं अलदवानी इंसा के बाद प्रशासन पूरे आक्शन बोड में दिखाई दे रहा है सीसी टीवी फुटेच के आधार पार उपद्रवियों के तलाश की जा रही है गाईयों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई की जाएगी जो हमारे देश का कानून है उसको बहाल किया जाएगा आज चीश सेकर्टी मैडम मौर हमने सारी समिशा की है अस्पताल गए वहाँ जो लोग घायल एडमिट हुए हैं उनका हाल चाल पूछा गया और अभी यहां ठाने पर आके डामेज हमने एसर्स किया है तो अभी सिती थोड़ा तनाव पून है लेकिन यह अंतर्म में है और हमने डी एमस्पी के साथ और एडी जी लोग नॉडर हम सब लोगोंने मीटिंग कर ली है और मुझे विश्वा से जल्दी ही शान्ती व्यवस्था को बहाल करने के लिए और इस उपद्रव के पीछे जो भी शराती तत्य थे अंटी सोशल एलमेंट्स थे उनके खिलाब सक्से सक्साथ और अल्दवानी में जिस जगा पर हिंसा हुई उसी इलाके में कई ऐसी चीज़ें खैबरे में कैद हुई है जो कि हिंसा की साज़िश से सीधे सीधे जूड़ी है आपको न्यूज एटिन इंडिया की एक्स्क्लोजिव ग्राउन रिपोर्ट दिखाते है पूरे इलाके में कर्फ्यू है यह बता जा रहा है कि यहाँ पर लोग उपर पत्थर मार रहे थे अब वो हुजूम यहाँ पर गायब है क्योंकि कर्फ्यू की जो इस्तिती है वो यहाँ पर बरकरार है और इसी वज़े से इसके आसपास की इसी तरह में जो जितने भी गलिया है वो सब संदाटे में है तो कि इलाके में कर्फ्यू है इंटरनेट सेवाओं को बादित रखा गया है ताकि लोग सोशल मीडिया का इस्तेमाल ना करें गलत तरीके से किसी भी अफवा को पनपने दे दे और इसलिए सरकार की तरफ से प्रशासन की तरफ से कर रहे है कि किस तरह से वापर हिंसा की गई यह आप देखें पेट्रोल बम फेकता हुआ यहाँ पर उपद्रवी इस तस्वीर में पूरी तरह से दिखाई दे रहा है आप प्रशासन का भी यह कहना है कि पूलिस की टीम के ओपर हमला यह जो किया गया था यह पूरी बखायदा एक साजिश थी आप इन्ही उपद्रवियों को यह जो आपको इन फुटेज में दिखाई दे रहे हैं इन्ही की तलाश अभी इस वक्त की जा रही है पेट्रोल बम का इस्तेमाल मतलब प्लानिंग पहले से रही होगी इन लोगों की जरूर और आप यह जो हिंसा की साजिश हलदवानी के अंदर अची गई थी इन्ही लोगों को उपजब्यों को पकड़ने के लिए जो पूलिस की टीम है वो इस वक्त लगी हुई है और जिस वक्त वो इन्सा हुई उसके बाद किये तस्वीर इस वक्त आप देख पा रहे हैं कैसे वहाँ पर आगजनी की गई किस तरह से इन्सा वहाँ पर बढ़काई गई और कैसे चाहे वहाँ पर बाइक थी गाडिया थी पूलिस की टीम का कोई शक्स था सब कुछ आग के अवाले कर दिया गया और अब तो प्रिशासन भी इस बात को मान रहा है कि ये जानलेवा हमला था बाकाईदा ये साजिश थी कि जितने भी वहाँ पर अधिकारी पहुंचे वे थे पूलिस कर्मी पहुंचे वे थे जो भी कारवाई करने के लिए वाटीम पहुंची भी थी उन सभी के उपर ये जानलेवा हमला किया गया था किस तरह से दंगाईओं ने वाँ पर कौराम बचाए और तस्वीरों में साफ तौर पर वो दिखाई दे रहा है और अब एक-एक उपद्रवी की पहचान की जाएगी ये प्रिशासन की ओर से सरकार की तरफ से कहा जा रहा है और अब इनी उपद्रवियों को पहचानने का क किया गया है तो इन तस्वीरों में जो लोग दिखाई दे रहे उन्हें पकड़ने की भी जरूर इस वक्त कवायद हो रही होगी इन चैरों को पैचानने की कोशिश की जा रही होगी नस सर्फ पत्थर पेका गया है इन तस्वीरों में पत्थर पेकते तो आपको पत्र भी लेकिन पेट्रोल बम तक का इस्तिमाल किया गया और जाहिर सी बात है वो पहले से तयार करके रखा गया होगा कि अगर ऐसी इस्तिती आती है और अगर प्रशासन महां पर पहुंचता है बुल्डोजर की कारवाई होती है तो फिर जवाब ऐसे ही दिया जाएगा उसी से जल रही थी, मोटर साइकल जल रही थी, गाड़ियां आप पर जल रही थी न्यूज़ेटीन इंडिया के दीपक बिश्टिस्पक मेरे साथ जुड़ भी रहे है उनका में सीधा रूख खाल लेती हूँ कर्वी साध्य वर्दी में यहाँ पर दिखाई दे रहे है उनके इलावा और यहाँ पर कोई भी है नहीं कोई निकल सकता है कौकि कर्फ्यू गोशित इलाका है और मनबल पूरा मैं जिस तरह से थाने को जलाने की कवाय्ट चलाने या फिर मार्कवीट और पत्राव करने असपास का एरिया में हुआ था और इसके बाद से ही आज की इस्तिति अभी तक सामान ने बनी हुए और ऐसे में लेकिन जो लोग हैं कुछ परिशानिया उनको हो सकती है क्योंकि जो प्रशासन ने अस्पताल और मेडिकल सुविधाओं को देने की बात कही थी उसके अलावा यहां पर कुछ ऐसी और दूसरी सुविधाओं ने थी लेकिन लोग जो यहां के इस्तानी लोग हैं वो चाहते हैं कि यहां पर कुछ ऐसी सुविधाओं जो बच्चों को दूद की जरूवत है वो यहां पर वो चाहते हैं लेकिन अभी तक खिलाल प्रशासन की तरफ से इस में कोंकर दो मौत पहले बताई गई थी उसके बाद चार मौत की बात की गई थी अभी भी मौत का जो आखला है वो दो में टिका हुआ है प्रशासन के कहना है कि जब तरक क्लिरिस्टिकेशन नहीं आता वो पूरी तरह से अभी क्लि야 नहीं कर सकते लिकिन दो मौत अब हुई है ये दो लोग कौन है इनके बारे में इंवस्टिकेशन की जा रही है वहीं एक युवक जो आजय है उसको गोली लेगी है जो इसी रूट से जा रहा था और उसकी जो गोली जो जब उसे लगी थी दंगाईयों ने उसे गोली मारी थी तो उस वक्त वो अपनी मां के र शाफ तोर पर चेहरे तो नहीं दिखाई दे रहे है लेकिन उपद्रवियों की पहचान के लिए अभी क्या पहल की गई है देखे पुलिस के लिए काफी हद तक काफी कुछ है इस पूरे केस मैं कहुं की जिस तरीके से ये पूरा इंसिडेंट जिस तरीके से पूरी को डिटेंट किया जाएगा और ये वो लोग हैं जो विरोध कर रहे थे विरोध करने का जो उनका तरीका था बिल्कुल कर रहे था उनकी आर में दंगाई पहुंचे उबद्रवियों ने उबद्रव किया तो पुलिस को अब इन फुटेज के आधार पर जाच आगे बढ़ पुलिस को पहले बद्रवियों के उपद्रवियों के उपर तो कितने सक्ट एक्षन की तयारी की जा रही है प्रिशासन की तरफ से वो इससे समझा जा सकता है अब NSA के तैट इन उपद्रवियों के उपर कारवाई की जाएगी यह बहुत बड़ी खबर हालदवानी इंसा मामले से जुड़ी वे इस वक्कि हम आपको बता रहे है जब उपद्रवियों के उपर NSA लगाने की तैयारी की जा रही है आगे की कारवाई NSA की तैट की जाएग जैसा मैंने बताए लोगों को चिन्हित किया जाएगा और इनके खिलाफ सकसे सक जो हमारा NSA है National Security Act उसके तहट इनके खिलाफ कारवाई की जाएगी और वे देखिए नगर निगम और पुलिस की टीम हलदवानी में सरकारी जमीन पर बनी मस्जिद और मदर्स्ते को तोड़ने के लिए बस पहुँची हुई थी अवेद निर्मार पर प्रशासन का बुर्डोजर चली रहा था कि महाँ पर रहने वाले लोग बुरी तरह से बढ़क गए ऐसा कौराम उसके बाद मचाया गया कि पुलिस की जान पर यहां बनाई बात तीकी बैस बाजी से शुरू हुई थी पहले तो पुरुशों से लेकर के महलाय सभी पुलिस से उलच पड़ी लेकिन फिर मामला इतना बढ़ गया कि लोगों के सिर पर खुन सवार हो गया उन्होंने पुलिस की टीम के उपर यह अंदा दूंद पर्थर बरसाने तक शुरू कर दिया उस समय की तस्वीर भी अब आपको दिखा रहे हैं हलदवानी की गलिया पथरों और इटों से पड़ गई अपनी जान बचाने के लिए पुलिस कर्मियों ने भी पत्थर उठा लिया और बाद में मजबूरी में लाटिया भी बांजनी पड़ी पुलिस कर्मियों को और यह सबसे आखरी रास्ता होता है पुलिस के पास दीपक बिष्ट का एक बार फिर से हम रुख कर लेते हैं दीपक अभी भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो इतनी इंसा के बाद भी भड़काओ बयान देरें तौकी रज़ा का बयान हमने सुनाया भी अभी दर्शुकों को जरा यह बताएं कि वहाँ पर जो मॉलाना है वहाँ पर जो लोग है वो शांती की अपील क्या कर रहे हैं देखिए अभी तक जो हम गए थे जो यहाँ पर जामा मस्जित है वहाँ पर हम इमाम से मिलने की कोशिश कर रहे थे लेकिन कोई भी वहाँ पर मिलने के लिए सामने नहीं आया और नहीं कोई मॉलाना इस वक्त इस पूरे मसले पर बोलना चाहता है जो इस पूरे साजिश के पीछे हो सकते हैं तो कुल मिलना के अभी फिलहाल कोई भी ऐसा पक्ष सामने नहीं आया जो इसे गलत है रहे या फिर वो अपने को यहाँ पर पिडिद बताए तो कुल मिलना के यह कहना होगा कि अभी जब जाज शुरू होगी तो पुलिस ने उन जब यूं क्यों उनकी तलाश भी की जा रही है अब अरे रही है दिपक मेरे साथ लौचूंगे और आगया आपसे जानकारी हम लेते रहेंगे लेकिन देखिया हल्दवानी हिंसा की पूरी साजिश का परदा फार्श अब किया जा चुका है मौके पर मौजूद चश्मदी अब यहां पर मज़ूर आपको जो दिखाई दे रहें कर्मचारी हैं नगर निगम के यह सभी लोग पहुंचे थे उस अवैद निर्माल को हटाने के लिए और उनकी तस्वीर अब देखिए यह इनके किसी का सिर्फ उटा है पत्थर मारे गये हैं किसे के पैर हाथ परो में चोट है यह देखिए इस तरह से यह लोग यहाँ पर घायल है इनके जो हेलमेट है उन पर भी यहाँ पर खून के निशान दिख सकते हैं आपको यह चोट जो लगी है इनसे पूर से कैसे ही सब कुछ भूआ चा रहा है कितने बज़े गये ते वहां पर तभी से ही नोने हम लोग वहां कपनी कारवाई करने के लिए गए थे अवैद निर्माण का दुषस्त करने के लिए गए तबी सोलोन पत्थराओ कर दिये हमें अंदर तक जाने नहीं देर थे और हमारी गाडियों में भी आग लगा दिये सरवा निगम की गाड़ियों जला दी है पूरी और कितने लोग बे थे यहां से जब लोग आपके पत्थर लगा कितने वज़ें लगा और कहाँ पर लगदाये थे अंदर गली में लोगों ने घर रका था में काफी पुलिस वाले थे और हम लोग थे और उपर से गली में गेर के पूरे सब लोग उपर से पत्थर भेंग रहे थे सर कोई बोतल कांच की बोतले मारे थे कोई पत्थर मारे थे अच्छा बड़ी मुझकर से बचके आए जब ये भीड बेकाबू हो रही थी तो क्या ये लो वीरोद ढ़ना का नाम ने रहे थे इन्हें मारो मारो कर दो मतम नहीं बगाओ कर दो हम सब पनी डूठी कर लहें हमारी साथ ऐसा हो जाएगा करके उपर से जब भत्रार अश्क टीन चार्सों के लगवाग मिनिम मुग इतना था एक गली में अच्छा अन्य जो उन्होंने ल जैसे तैसे हम लोग अपने आपको बचाकर करों से निकले हैं सर्थ ये टीम किसे बेजी पहुंची थी ये लोग लोग पर शुरू हो गया था तुर्स तुरंटी हो गया तरह पहुंचते ही बनादे साथ नोग ना भगड़ा दगड़ी 25-70 मानने सुरू कर दिया हम लोग तर तो चश्मदीतों की जो बात थी वो आपने सुन लिया और ये जो ये दंगाईयों के समर्थक वो इन तस्वीरों में फिलाल आपको दिखाई दे रहे हैं अलध्वानी शहर की ये तस्वीर इस वकत हम आपको दिखा रहे हैं और यहां नार्यवाजी इस वक्त की जा रही है ये समर्थक दंगाइयों के बतायजा रहे हैं दरَّसल तो आप कह सकते हैं कि एक तरह से दो धड़ा इस पूरे मामले में बढ़ता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं बड़ी संख्या में बरेली में भी अब लोग सड़कों के उपर उतरे हुए हैं यहाँ पर नारे बाजी की जा रही है और जाहिर से बाते इसमें उन लोगों का हाथ बहुत बड़ा माना जाएगा जो इतनी इंसा के बाद भी शांत रहने के अपील की जगा लोगों को बढ़काते वे दिखाई दे रहते हैं अब यह जड़ा देखिए कितनी बड़ी संख्या में सड़कों पर उतर कर लोग प्रदर्शन कर रहे हैं हल्दवानी में य बरेली जो अलदवानी से महाँ पर भी इस समय ये प्रदर्शन सड़कों पर उतर करके लोग कर रहे हैं यह बरेली से सीधी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं इस पूरे मामले में अपडेट जो है आपको बता दे तौकी रजा की यहाँ पर गिरबतारी के लिए पुलिस पूंटी हुई हो और यह उनी के समर्थक हैं जो इनकार कर रहे हैं जो यह नहीं चाहते हैं कि उनकी गिरबतारी हो और अब उनके समर्थन में यहाँ पर नारे बजी की जा रही है तैयादे मिलत काउंसल प्रमो कमौलाना तौकी रजा उनी की गिरबतारी के लिए पुलिस थी और बड़ी संख्या में अब लोग तौकी रजा के साथ दिखाई दे रहे हैं यहाँ साड़कों पर यह जो तौकी रज़ा है वह तौकी रज़ा है तौकी रज़ा है हागर दो देना थे रज़ा है शमन भलनाया है यहाँ है यह जो चोन्दी रड़्स कॉला खुट़ा है देख़्ें अगारे मं अज़रा शमलिए तौकी रहे है थाट सुमयरा कैसे है यहाँ पांदीत ज़ोशिश कर रहे हैं एला तौकी नगरा करते ङॉथ और उसके बाद जेल भरो आंदोलन करके अपनी गिरफतारी के बाद भी उन्होंने कही थी बस तौकी रजा की सामुई गिरफतारी के एलान के बाद पोलिस ने एतियाती कदम उठाने के लिए उनकी गिरफतारी के लिए जब पहुँची तो एक ऐसे उनके समर्थतक बरेली की सडकों के उपर इस वक्त उत्रे हुए है और उस गिरफतारी का तो विरोद करी रहे है नारे भाद या पर कैसे हो रही है और कितनी बड़ी संख्या में आप तौकी रजा के समर्थन के लिए ये लोग पहुचे हुए हैं वो तस्वीर इ ऐसे बयान दे रहे हैं तौकी रजा उसके बाद तो मामला और भी जादा बिकर जाएगा इस्तिती हाथ से बेहाथ ना हो जाए इसलिए तौकी रजा की गिरफतारी के लिए पुलिस का पहुचना और फिर यह आप देखिए कैसे उनके समर्थकों का हुजूम यह सड़कों के उपर इस वक्त दिखाई दे रहा हैं यह सभी लोग तौकी रजा के समर्थक हैं उनको पुलिस पकाड़ने बसीसी के लिए यह यहाँ पर पूरा हुजूम उमड़ा हुआ है और तौकी रजा के समर्थर में यहाँ पर नारे बाजी की गई है कल पहुचे थे तौकी रजा कल यह तक क्या दिया था कि हमारे उपर अगर किसी तरह का कोई आक्शन लिया जाता है तो फिर हम भी छोड़ेंगे नहीं बख्षेंगे नहीं यह का था तौकी रजा ने और यह भी उन्होंने क्या दिया था कि जान लेने तक से हम परेज नहीं करेंगा आप यह ज़रा हाइदरें यह तौकी रजा के समर्थ तक है और वो नहीं चाहते हैं कि पुलिस तौकी रजा को ले जाए लेकिन वही भड़काओ बयान और उसके बाद आप देखिए इस्थिति क्या हो गई है बस यही इस्थिति ना हो जाए इसी के लिए तो पुलिस पहुची थी इसी के गिरफतारी देने जा रहे हैं और इन तस्वीरों में यह जो लोग आपको दिखाई दे रहे हैं यह उसी सामोही गिरफतारी का हिस्सा यहाँ पर है यह बरेली की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं हम दो तस्वीर हैं आपके सामने तो तौकी रजा आपको आगे बढ़ते व नहीं हैं इतियादे मिलत काउंसल प्रमुक है मौलाना तौकी रजा उनी की गिरफतारी और उनके साथ ये कितना बड़ा हुजूब उनके समर्थकों का अब वो भी गिरफतारी के लिए निकल चुके हैं तो कल तौकी रजा ने जो बाते कही थी प्रेस कॉंफरेंस में और साम तौकी रजा और उनके समर्थक सामुई गिरफतारी का कल एलान और आठ वही गिरफतारी इस वक्त सामुई गिरफतारी क्योंकि बड़ी संख्या में उनके समर्थक हैं तस्वीरों में उत्तरप्रिदेश के बरेली के तस्वीर हम आपको दिखा रहें और वो जो तौकी रजा ने बात कही है बाबरी पर सब्र किया अब हिंदू सब्र करें यह ग्यानवापी के लिए वो बोल रहें सडकों पर लड़ेंगे ग्यानवापी की लड़ाई यह तमाम बढ़काओ बयान तौकी रजा के इसके साथ सात हैलाल उनकी तरफ से यह भी कि बरेली क्य पूरे देश में पूरे देश में सामोई गिरफ्तारी दी जाएगी अब वही तस्वीर बरेली से इस वक्त दिखाई भी दे रहे हैं आपको सुना भी दते हैं कि गिरफ्तारी के लिए किस तरह से अपने समर्थकों से तौकी रजा ने अपील की थी इन तमाम बेइमानियों से एक बेचैनी का महौल बना हुआ है पूरे देश में सिर्फ मुसल्मानों में नहीं गहर मुसलिमों में भी इन चीजों को लेकर काफी बेचैनी है तो इस बेचैनी को दूर करने के लिए और खौफ और हिरास को दूर करने के लिए हमने जेल भरो के बारेली शेक्तिंदी जाएंगी वह तो शुरुआद वियापी कर अचलोगार है लेकिन शुरुआत बरेलिस से हम करेंगे बरेली से शुरुआत हो भी चुकिए एहतस्वीर सुना रहे हैं तौकी रजा के बैंसुन कर ये लग रहाएं कि तौकी रजा माइज शांती की बÄंत कर रहे हैं लेकिन आखर उनका मकसद क्या है ये किसी से भी छुपा नहीं है और इसलिए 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 उस मकसद की ये तस्मेर बी सामने है अने कही हो चाहिए जहाँ हमें पुलिस और परशासन का भी सहयों करना है अपने शहर के अमन की भी ह्यफादत करनी है जिला पिरशासन से जिला पुलिस से किसी किसी किसम की मजाहिमत नहीं करेंगे अब वल तो मुझे यकीन है कि पुलिस रोकने की कोशिश नहीं करेंगी बैट जो गिरफतारी वहीं पर दो ये सारी बाते तौकी रजा किये के करके हमने आपको सुनाई अब न्यूज एचिन इंडिया के आमित मेरे साथ इस वक्त जोड़ गए हैं उनका भी मेरुखा लेती हूं मुहमित बरेली में अभी क्या हाल आते तस्वीरे देखकर तो लग रहा है बड़ी संक्या में समर्ता कि साड़कों के उपर उबड़े हुए हैं यहां बिल्कुल देखिए पुलिस लेकिन जिस तरीके से मौलाना तौकी रजा ने इस प्रोटेस्ट का आवान किया था कि नवाज अदा करने के बाद वो बड़ी तादाद में किरफ्तारी देंगे तो उसके बाद पुलिस लगातार अलर्ट में थी और इस वक्त बरेली के चप्पे चप्पे पर उत्तर पदेस्ट पुलिस के जवानों की तैनाती है और लगातार दों से भी मज़े रखी जा रही है फिलाज जो तफिर हम देख पा रहे हैं जिस तरीके से मौलाना तौकी रजा अपने घर से निकले है उसके बाद नवाज अदा की है नवाज अद चाहिए तरीके से हमने उनके पुराने विवादित बयान देखे है और तौकी रजा को फिलाल पोलिस में रोप दिया है और लेकिन वह अपने बारी सबर्सकों को इसके साथ वहीं बरेगी में जहां रुका गया है वहीं से वह गरिफ्तारी देंगे और और जिस तरीके से त पूरे उत्तरपरदेश में दिमे की नवाज के बाद अलर्ट जारी किया गया था हर चपे चप्पे बरेली कि हिए लगे जर्वालह की तो कि पुलिस पल्कुल अलर्ट सिक्राइब कर बीसे कल लगे हमने हमने पत्सरवाजी देगी थी उसके बाद से लगतार अलर्ट जारी किया गया था समय दर्सीम इलाकों में और उसके बाद वही बलेली में तो अपने आपको बड़े मसीहा के तौर पे बताता हैं कि वो मुस्मानों तो जाहिए तौर पे ऐसे समय में उन्हें सभी धर्मों की एकता की बात करने चाहिए तो वो